हेलो बच्चों, जय हिंद। आज हम आपको बताएंगे बच्चों एल्किल हैलाइड का लेक्चर नंबर तीन है बच्चों। लेक्चर नंबर तीन में आज हम पढ़ेंगे nature of carbon and halogen bonds. जो carbon और halogen के मध्य बच्चों bond बनता है उसकी नेचर क्या है, प्रकृति क्या है। तो ध्यान रहे बच्चों, नेचर में जो है वो एक्चुअली जो है दो तरह के bond पाए जाते हैं बच्चों। एक होता है आयनिक bond, ये आयनिक bond होता है, और दूसरा होता है बच्चों कोवैलेंट bond. तो नेचर में दो ही bond होते हैं मुख्य रूप से जनरली बच्चों, कौन-कौन से? आयनिक bond और कोवैलेंट bond. आयनिक bond बच्चों दो तरह के bond हो जाते हैं। जैसे मान लेते हैं ए और बी है बच्चों, इनके इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का अंतर बहुत कम है बच्चों, ई एन और ई एन टू है, तो यहाँ पर एक एक इलेक्ट्रॉन शेयरिंग करके मान लीजिए कि कोवैलेंट bond बनाए हैं। और दूसरा है बच्चों ए और बी के बीच में भी इस तरह से ई एन वन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी और ई एन टू है बच्चों, ई एन टू, ठीक है। अब इनके मध्य बच्चों bond बना हुआ है। सवाल ये उठता है कौन सा bond, दो तरह के होते हैं बच्चों, एक तो होता है पोलर और एक नॉन पोलर। तो मान लीजिए बच्चों ये नॉन पोलर bond है, तो नॉन पोलर कोवैलेंट bond है, कोवैलेंट bond है। चूँकि सभी बच्चे जानते हैं जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं बच्चों केवल और केवल कोवैलेंट bond कंपाउंड ही बनाते हैं। तो मान लेते हैं नॉन पोलर है। नॉन पोलर का मतलब होता है बच्चों कभी पोलरिटी जनरेट नहीं होती, प्लस, प्लस माइनस नहीं जनरेट होते। जैसे मान लीजिए इसमें डेल्टा ई एन की वैल्यू बच्चों वो हर समय जीरो से पॉइंट जीरो फाइव के मध्य आती है, तो हम कहेंगे ये bond जो है नॉन पोलर है बच्चों। और अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस डेल्टा ई एन की वैल्यू बच्चों, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस अगर ये आ रहा है पॉइंट फोर और पॉइंट वन पॉइंट सेवन के बीच में बच्चों, पॉइंट फोर और वन पॉइंट सेवन के, तो इसे कहते हैं बच्चों polar covalent bond, polar covalent bond. तो सवाल यहाँ पर यह है बच्चों कि आखिर ये जो bond है तो पक्का है कार्बनिक कंपाउंड है तो कोवैलेंट bond बनेगा, पोलर है कि नॉन पोलर है। बहुत से बच्चों को इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का पता नहीं है बच्चों, जो बच्चों को नहीं पता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है जरा देख लो बच्चों। जैसे मान लीजिए ए और बी दो कंपाउंड हैं, दो एलिमेंट हैं बच्चों, ये कोई ए बी मॉलिक्यूल्स बनाए हुए हैं। अब जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है बच्चों, मान लेते हैं इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, इसकी कम है, तो यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब पहले समझो बच्चों, जिसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन ज़्यादा होते हैं, न्यूक्लियर चार्ज डेंसिटी बच्चों जिसमें अधिक होती है, वो क्या करता है, शेयर्ड पेयर्ड इलेक्ट्रॉन को पार्शियली अपने तरफ खींचता है। और जब इलेक्ट्रॉन इस तरफ ए बी मॉलिक्यूल्स के साथ जा रहे हैं तो इस पर बच्चों थोड़ा सा नेगेटिव चार्ज डेवलप्ड हो जाता है। क्यों? क्योंकि ये electron shared pair electron push toward the बी, बी, और अब ये इसका इतना पॉजिटिव हो जाएगा। तो बस बच्चों शेयर्ड पेयर्ड इलेक्ट्रॉन की जो अपने तरफ किसी एलिमेंट द्वारा अपने तरफ खींचने की जो टेंडेंसी होती है बच्चों, वही इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है। अब ये टेंडेंसी जो होती है नंबर ऑफ प्रोटॉन अर्थात न्यूक्लियर चार्ज डेंसिटी पर डिपेंड करती है बच्चों। जिसका न्यूक्लियर चार्ज डेंसिटी जितना अधिक होगा वो शेयर्ड पेयर्ड इलेक्ट्रॉन को अपने तरफ ज़्यादा खींचता है, और एक खींचने की जो टेंडेंसी होती है बच्चों इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है। और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का जब दोनों का डिफरेंस लेते हैं बच्चों, जीरो और पॉइंट फोर के बीच में होता है तो उसे हम कहेंगे नॉन पोलर है। अगर इसके बीच में नहीं है, पॉइंट फोर से अधिक है बच्चों, वन पॉइंट सेवन से बीच के अंतर्गत आता है तो उसे हम कहते हैं पोलर। अब सभी बच्चों को ये पता है कि जितने भी आयनिक, जितने भी कंपाउंड होते हैं बच्चों, वो दो तरह के कोवैलेंट बॉन्ड बनाते हैं, एक पोलर और एक नॉन पोलर। सवाल यहाँ पर यह है बच्चों, carbon halogen के बीच का बॉन्ड का नेचर कैसा है। पहली बात तो ये पक्का है कि पोलर हो, ये, ये कोवैलेंट होगा। अब सवाल ये उठता है पोलर और नॉन पोलर का फंडा क्या है। तो ध्यान रहे बच्चों, carbon जो होता है और halogen, ये दोनों ऐसे एलिमेंट हैं, हालांकि दोनों नॉन मेटल है बच्चों, नॉन मेटल नॉन मेटल के मध्य ही बॉन्ड बना हुआ है, इसीलिए तो कोवैलेंट बॉन्ड है। Covalent bond always form between two non metal non metal, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चों एक्स जो है, एक्स जितने भी halogen होते हैं बच्चों, halogen, इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अच्छी खासी होती है, हाई होती है, और ये इलेक्ट्रोनेगेटिव में सबसे ऊपर होते हैं बच्चों। ध्यान रहे, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन ये हैं। अब इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पूरे पीरियोडिक टेबल में बच्चों पर सबसे अधिक होती है, सबसे हाईएस्ट होती है। तो इसके कारण जो है ये सबसे अधिक इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है बच्चों। अब सवाल ये उठता है सभी की ऐसे ही होती है लेकिन उससे कम होती है, तो सभी जो है हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव के एलिमेंट है बच्चों। और carbon की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इससे काफ़ी कम होती है, ये बच्चों 2.4 के आसपास होती है। हालांकि इसको रटने की जरूरत नहीं है बच्चों, लेकिन इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अच्छी खासी है। तो पोलरिटी का जब हम डिफरेंस निकालते हैं बच्चों, वो 0.4 से अधिक आता है। इसका मतलब ये तो तय हो गया बच्चों, इसकी ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कारण ये इलेक्ट्रॉन इसकी तरफ शिफ्ट होते हैं और इस पर पार्शियल नेगेटिव और इस पर पार्शियल पॉजिटिव हो जाता है। अर्थात बच्चों एक बात तो तय हो गया, जो carbon carbon के मध्य जो कोवैलेंट, halogen के मध्य बच्चों जो कोवैलेंट बॉन्ड बना हुआ है, कोवैलेंट बॉन्ड जो बना हुआ है, इनकी अच्छी खासी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के अंतर होने के कारण बच्चों ये पोलर होता है। पोलर का मतलब ध्रुवीय होता है, तो ध्रुवीय कोवैलेंट बॉन्ड बनता है। इतनी बात तो पक्की हो गई बच्चों। अब सवाल यहाँ पर तीन आते हैं बच्चों। पहली बात तो पोलरिटी का जो हम मेजरमेंट किस तरह से करते हैं, दूसरी बात, और जब carbon halogen के मध्य बॉन्ड बनता है बच्चों, इसकी बॉन्ड लेंथ कितनी है। तीसरी बात होती है बच्चों, इन बॉन्ड को तोड़ने के लिए जो नेसेसरी एनर्जी होती है, इसे हम बॉन्ड एनर्जी कहते हैं, या बॉन्ड इंथैल्पी या बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी या बॉन्ड डिसोसिएशन इंथैल्पी, कुछ भी नाम से पुकार लीजिए बच्चों, ये कितनी होती है तो ज़रा चेक करिएगा।
ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, तो इसको हम दिखा रहे हैं इधर। अब आप देख रहे हैं carbon और halogen के मध्य bond बना हुआ है बच्चों। तो carbon तो एक पर्टिकुलर कंपाउंड है तो निश्चित रहेगा, वो तो बदलेगा नहीं। halogen बच्चों बदल जाते हैं। तो मान लेते हैं आपके पास carbon और फ्लोरीन के मध्य bond बना हुआ है बच्चों। ये carbon और halogen के मध्य bond का हम बच्चों bond लेंथ की पहले बात करेंगे। bond लेंथ का मतलब इनके बीच की दूरी कितनी है बच्चों, जिसको बी एल से हम इंडिकेट कर रहे हैं bond लेंथ। अब आप खुद सोचो बच्चों, ये carbon है तो सभी में तो carbon उतना ही बड़ा होगा, छोटा बड़ा तो होगा नहीं। तो यहाँ पर जो पहले फ्लोरीन होगा बच्चों, फ्लोरीन बहुत ही छोटा होता है, ये आपका एच और एफ के बीच में दिखाई दे रहा है। और क्लोरीन चूँकि नीचे होता है बच्चों, इसकी साइज़ थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी, तो आपका वो एच सी एल के मध्य दिखा रहा है। अब जो ब्रोमीन होती है बच्चों वो और बड़ी हो जाती है, ठीक है। तो आप देख रहे हैं carbon तो वही साइज़ का है, सभी बच्चों ये carbon ही तो हैं, तो सभी carbon हैं तो carbon तो वही रहेगा। अब आयोडीन बच्चों बहुत बड़ा हो जाता है। तो अगर, अगर आप bond लेंथ को देखो बच्चों, तो दो न्यूक्लियस के बीच के डिस्टेंस को ही bond लेंथ कहते हैं। तो इसकी bond लेंथ इतनी है। अब इसकी bond लेंथ देखो बच्चों थोड़ा सा बढ़ गई, इसकी bond लेंथ और भी बढ़ गई, इसकी bond लेंथ और भी बढ़ गई बच्चों। तो कहने का मतलब जब halogen की साइज बढ़ती है बच्चों तो bond लेंथ carbon और हाइड्रोजन के मध्य bond बढ़ता चला जाएगा। अगर हम इसका ऑर्डर पूछे बच्चों, इसका ऑर्डर क्या होगा bond लेंथ का, तो सभी बच्चों को दिख भी रहा है कि सबसे अधिक जो है बच्चों एच आई में होगा। हाँ, carbon और halogen के मध्य bond जो है बच्चों आयोडीन के मध्य सबसे बड़ा होगा, चूँकि सबसे बड़ी साइज का है। तो दो distance between two nucleus that is called bond length बच्चों। अब इसके बाद होगा आपका carbon और ब्रोमीन के मध्य बच्चों, और उससे छोटा होगा carbon और क्लोरीन के मध्य, और सबसे छोटा होगा बच्चों carbon और फ्लोरीन के मध्य। ये तो बच्चों आपका bond ऑर्डर है। कभी-कभी बच्चों bond ऑर्डर पूछ देता है, और इसी bond, bond लेंथ और ये bond लेंथ का हमने ऑर्डर आपको दिखाया, और यही चीज़ आपको केमिकल रिएक्शन में बच्चों पढ़ने को मिलेगी। तो ध्यान रहे बच्चों, जो bond, जो रिएक्टिविटी होती है, ध्यान रहे बच्चों, रिएक्टिविटी जो होती है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है bond लेंथ के। जिसका जितना बड़ा bond लेंथ होगा बच्चों वो उतना ही ज़्यादा रिएक्टिव होता है। तो अगर हम आपसे पूछे बच्चों इसमें रिएक्टिविटी का ऑर्डर क्या होगा, तो आप कहेंगे रिएक्टिविटी का ऑर्डर, रिएक्टिविटी का बच्चों ऑर्डर होगा। ऑर्डर रिएक्टिव वही होगा बच्चों जो bond बहुत आसानी से टूट जाता है। bond जितने आसानी से टूटता है बच्चों उतना ही ज़्यादा रिएक्टिव होता है। और bond की जो रिएक्टिविटी होती है bond लेंथ पर निर्भर करती है। जो bond बच्चों जितना छोटा होता है उसको तोड़ना उतना मुश्किल होता है। जैसे जैसे कोई भी चीज़ बड़ी होती चली जाती है उसको तोड़ना मार, लेकिन अब आप बहुत छोटी चीज़ को अब तोड़ना चाहेंगे तो जल्दी टूटेगा नहीं। तो जो <clears throat> रिएक्टिविटी होती है बच्चों, रिएक्टिविटी अभी आपने देखा bond लेंथ के, तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन होगा बच्चों, carbon और halogen आयोडीन के मध्य bond. उससे कम रिएक्टिव होगा बच्चों carbon और क्लोरीन के मध्य bond, और उससे कम रिएक्टिव होगा carbon और ब्रोमीन के मध्य bond, और सबसे बहुत ही कम रिएक्टिव होता है बच्चों carbon और फ्लोरीन। ऐसा मैंने क्यों बोला, जैसे जैसे बच्चों हम इधर जा रहे हैं bond लेंथ जो है धीरे धीरे घटती चली जा रही है। Bond लेंथ घटेगी तो रिएक्टिविटी क्या हो जाएगी बच्चों, घटती चली जाएगी। तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होगा इससे ये और इससे इससे। और एक होता है बच्चों bond, bond dissociation, bond dissociation energy. Bond dissociation energy का इसको एक और नाम देते हैं bond dissociation enthalpy बच्चों। इंथैल्पी का मतलब होता है एनर्जी, ध्यान है बच्चों। तो जो bond dissociation energy, इसको हम bond एनर्जी के रूप में जान रहे हैं बच्चों, bond एनर्जी जो होती है, bond एनर्जी वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है साइज के। क्या होती है बच्चों, साइज, साइज bond लेंथ के। यहाँ पर bond लेंथ लिखो बच्चों, bond लेंथ, जिसका bond लेंथ बच्चों जितना बड़ा होगा bond dissociation energy उतनी ही छोटी होगी। तो अगर हम इसका ऑर्डर देखें बच्चों तो सबसे ज़्यादा एनर्जी हमें किस में देनी पड़ेगी, सी एफ में। तो यहाँ पर बच्चों जैसे जैसे सी आई है, ठीक है, सी सी एल है, सी बी आर है, सी और फ्लोरीन है, तो जैसे जैसे इधर जा रहे हैं बच्चों bond लेंथ धीरे धीरे घट रही है, तो bond dissociation energy भी क्या होगी बच्चों, बढ़ेगी। तो सबसे अधिक bond एनर्जी किसमें पाई जाती है, इसमें। इसीलिए बच्चों carbon और फ्लोरीन के मध्य जो bond होता है उसको तोड़ना बहुत आसान नहीं होता, ये बहुत ही कम रिएक्टिव होगा बच्चों। क्यों? क्योंकि रिएक्टिविटी bond लेंथ के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। तो इतनी बात तो बच्चों समझ गए। इसमें हमने आपको कई बातें बताई बच्चों। पहली बात तो bond लेंथ, दूसरी बात रिएक्टिविटी, और तीसरी बात बच्चों bond एनर्जी। अब सवाल यहाँ पर है बच्चों, हम पोलरिटी की बात कर रहे हैं। पोलरिटी जो है डिपेंड करती है, उसका पोलरिटी का मेजरमेंट बच्चों डाइपोल मोमेंट से किया जाता है। तो ज़रा देखिए ये डाइपोल मोमेंट क्या होता है बच्चों, और इस पर कौन-कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो इस पर इफेक्ट डालते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों इसको हम यहाँ पर ध्यान रहे बच्चों, जैसे ए और बी के बीच में बच्चों यहाँ पर मान लेते हैं कि जो चार्ज आया हुआ है पार्शियल नेगेटिव पार्शियल पॉजिटिव, ये इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, तो शेयर्ड पेयर्ड इलेक्ट्रॉन बी की तरफ हैं, तो इसका जो कितनी पोलरिटी डेवलप्ड हो जाती है बच्चों, तो पोलरिटी जो होता है, polarity of bond, bond के मध्य जो पोलरिटी है बच्चों, bond between, between two atom, two atom के मध्य जो bond की पोलरिटी है बच्चों वो इंडिकेट की जाती है या मेजर्ड की जाती है बच्चों, measured, measured By dipole moment. Dipole moment, dipole moment को बच्चों हम म्यू से लिखते हैं, अर्थात म्यू जिसका जितना ज़्यादा होगा बच्चों पोलरिटी उतनी ज़्यादा होगी। ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा बच्चों, ज़्यादा खींचेगा तो इस पर ज़्यादा नेगेटिव चार्ज आएगा, इस पर ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज आएगा, तो पोलरिटी उतनी ज़्यादा होगी। अगर इनके बीच में बच्चों, अब सवाल ये उठता है कि म्यू इज इक्वल टू है क्या बच्चों, तो डाइपोल मोमेंट को हम मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज और इनके बीच की डिस्टेंस को ही कहते हैं बच्चों डाइपोल मोमेंट। अर्थात यहाँ पर दो फैक्टर काम कर रहे हैं बच्चों, एक तो चार्ज है और दूसरा है डिस्टेंस। चार्ज जितना ज़्यादा होगा बच्चों म्यू ज़्यादा होगा, डिस्टेंस जितनी ज़्यादा होगी म्यू ज़्यादा होगा। सवाल ये उठता है बच्चों, जो क्यू होता है चार्ज, जो चार्ज इस पर डेवलप, डेवलप्ड कर रहा है बच्चों, किन बातों पर निर्भर कर रहा है, ये बच्चों इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पर डिपेंड करता है। अर्थात जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बच्चों जितनी ज़्यादा होगी चार्ज उतना ही ज़्यादा होगा। और दूसरी बात यह है कि यही जो बच्चों डिपेंड करती है, जो अब दूसरा जो म्यू डिपेंड करता है बच्चों डिस्टेंस, डिस्टेंस इन दोनों मतलब bond length, distance between, between atom, atom के मध्य बॉन्ड क्या है बच्चों, उसी को हम बॉन्ड लेंथ के रूप में दिखा रहे हैं। तो बॉन्ड लेंथ बच्चों जितना ज़्यादा होगा, चार्ज जितना ज़्यादा होगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी उतनी ज़्यादा होगी। सवाल यहाँ पर उल्टा है बच्चों, जब हम ऊपर से नीचे आ रहे हैं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी घटती है बच्चों, सभी बच्चों को पता है किसी ग्रुप में ऊपर से नीचे टॉप टू बॉटम आने पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है बच्चों, घटती है। तो सवाल यहाँ पर यह है बच्चों, जब हम ऊपर से नीचे मूव कर रहे हैं तो हमारा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बच्चों का अंतर बहुत कम आ रहा है, क्योंकि सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रो उससे कम, उससे कम और सबसे कम है। यहाँ पर बच्चों आपका एच बी आर का दिया गया है और यहाँ पर आपका एच आई से दिया गया है। तो यहाँ पर दो फैक्टर हैं बच्चों, वो भी अपोजिट काम करते हैं। अब ज़रा ध्यान से देखना बच्चों, जब हम ऊपर से नीचे आते हैं बच्चों तो होता यूँ है कि इसका जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होता है बढ़ता है, मतलब halogen की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बच्चों घटता है, घटता है। मतलब कि जब हम टॉप टू बॉटम आ रहे हैं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी घट रही है और जो चार्ज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पर डिपेंड करता है, तो इसका मतलब यहाँ पर क्यू बच्चों वो क्या करेगा, डिक्रीज करेगा, पहली बात। दूसरी बात, इसका मतलब कि जब क्यू डिक्रीज करेगा डायपोल मोमेंट भी घटेगा। लेकिन दूसरी बात यह है बच्चों, जब हम टॉप टू बॉटम आते हैं तो जो बॉन्ड लेंथ होती है बच्चों, या एटॉमिक रेडियाई जो होती है, या बॉन्ड लेंथ यहाँ पर कहिए, बॉन्ड लेंथ वो धीरे धीरे क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। जब बॉन्ड लेंथ बढ़ेगा बच्चों, एक घटा रहा है एक बढ़ा रहा है, ठीक है, जो हम डी से लिखे हैं ये बढ़ रहा है और यही डिपेंड करता है बच्चों डे-, डेल्टा ई एन पर, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का अंतर कितना है। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का अंतर ऊपर से नीचे आने पर घट रहा है, डिक्रीज कर रहा है, और एक बढ़ रहा है। अभी आपने देखा बच्चों, जो डायपोल मोमेंट होता है वो होता है चार्ज इंटू डिस्टेंस के, तो एक तो बढ़ रहा है एक घट रहा है। सवाल यहाँ पर ये उठता है बच्चों, जब एक फैक्टर बढ़ रहा है और एक फैक्टर घट रहा है, दोनों का प्रोडक्ट ही क्या कहलाता है, डायपोल मोमेंट। यहाँ पर बच्चों अगर देखा जाए तो अगर हम इलेक्ट-, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बच्चों डोमिनेंट फैक्टर होता है, ये डोमिनेंट फैक्टर होता है, तो डोमिनेंट फैक्टर उत-, इलेक्ट जो बॉन्ड लेंथ होता है बच्चों उतना ज़्यादा डोमिनेंट नहीं होता, क्योंकि बॉन्ड की जो लेंथ होती है बच्चों बहुत कम होती है, ये नैनोमीटर में, एंगस्ट्राम में या पिकोमीटर में नापी जाती है। तो जो बहुत ही शॉर्ट होता है, अगर उसमें आप लगाएंगे तो बहुत ही शॉर्ट होता है। तो अगर हम इसके अनुसार देखें बच्चों, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है का अंतर जो है, यहाँ पर जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डोमिनेंट फैक्टर है तो ऊपर से नीचे आने पर चार्ज क्या करेगा बच्चों, धीरे धीरे घटने लगेगा। जब धीरे धीरे घटने लगेगा तो म्यू का मान भी क्या होगा बच्चों, घटेगा। तो अगर हम इसके अनुसार देखें डोमिनेंट फैक्टर को, हम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को डोमिनेंट फैक्टर डालें तो इसका जो डाइपोल मोमेंट होता है बच्चों, क्यों जितना ज़्यादा अंतर होगा उतना कम होगा, तो धीरे धीरे डाइपोल मोमेंट क्या होगा बच्चों, घटेगा। क्योंकि ये डिपेंड करता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पर, ये घटेगा तो ये भी घटेगा, ये घटेगा तो ये भी घटेगा। सवाल यहाँ पर उठता है, अगर हम इसको नापे बच्चों तो सबसे ज़्यादा जो होता है carbon और फ्लोरीन के मध्य पोलरिटी सबसे अधिक होनी चाहिए थी, और फिर carbon और क्लोरीन के मध्य, फिर carbon और ब्रोमीन के मध्य, और फिर सबसे लास्ट में बच्चों carbon और आयोडीन के मध्य। तो ये तो ऑर्डर निकला बच्चों कब, जब जो है हम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को डोमिनेंट फैक्टर माने, लेकिन रियलिटी में बच्चों कुछ और है। तो अगर हम रियल में देखते हैं तो रियल में हमारा कुछ और आ जाता है बच्चों, वो क्या है जरा ध्यान से देखना। जो एक्चुअल है बच्चों, रियल इसका ऑर्डर होता है, रियल इसका ऑर्डर जो होता है बच्चों वो होता है सबसे ज़्यादा carbon और क्लोरीन के मध्य हो जाती है। अब आप अपने एनसीईआरटी किताब में देखोगे बच्चों तो सबसे ज़्यादा उसकी जो दिया गया है बच्चों बॉन्ड डिस, अ, म्यू की वैल्यू, वो आपको रटने की चीज़ नहीं है बच्चों, वो आपको कभी भी क्वेश्चन आएगा तो दिया रहेगा उसका वैल्यू। तो carbon और फिर carbon और फ्लोरीन के मध्य होती है, फिर carbon और ब्रोमीन के मध्य होती है, फिर carbon और आयोडीन के मध्य होती है। सवाल यहाँ पर है बच्चों, यहाँ पर हो गई है फ्लिपिंग, देख रहे हो ना, एक्चुअल वैल्यू ये होती है और जब हम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डोमिनेंट फैक्टर ले रहे हैं बच्चों तब ये आ रहा है। तो सवाल ये उठता है कि बॉन्ड लेंथ बच्चों डी का मान, चूँकि mu is equal to Q by Q into D होता है। अब एक चीज़ तो, एक चीज़ तो घट रहा है, ये तो सही है बच्चों, यहाँ पर होना भी चाहिए थे, लेकिन यहाँ पर फ्लिपिंग क्यों हो रही है। अब आप देखिए, ये जो म्यू है बच्चों दो फैक्टर पर काम करता है, एक क्यू पर और एक डी पर। क्यू जो है वो डिपेंड करता है बच्चों इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पर, ऊपर से नीचे आने पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, घटती है, तो क्यू का मान घटेगा। लेकिन बच्चों बॉन्ड लेंथ तो बढ़ रही है, तो बॉन्ड लेंथ बढ़ रही है, अगर फ्लिपिंग का अंतर आया तो खुद आपको साइंटिफिक रूप से सोचना पड़ेगा बच्चों ये आखिर फ्लिपिंग क्यों आई। यहाँ पर इन दोनों फैक्टर बच्चों, यहाँ पर जो है वो डोमिनेंट फैक्टर बच्चों डी होता है, डी यहाँ पर डोमिनेंट हो जाता है, ध्यान रहे एक चीज़ का। और बाकी जितने भी हैं बच्चों यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है वो डोमिनेंट हो जाती है। तो सवाल यहाँ पर बिल्कुल सीधा आ गया बच्चों, इसका मतलब कि रियल वैल्यू जब ये आ रही है बच्चों, रियलिटी में ये आ रहा है, ये सही है, ये गलत है बच्चों, ठीक है। तो रियलिटी में ये क्यों आ रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि इसमें फ्लोरीन और क्लोरीन के मध्य बच्चों जो डोमिनेंट फैक्टर है वो है डिस्टेंस, और बाकी में जितने भी हैं बच्चों उसमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का है। जब डिस्टेंस में उतना अंतर नहीं आएगा तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में बच्चों काफ़ी, यहाँ पर डिस्टेंस ज़्यादा फैक्टर रखता है, तो डी का मान यहाँ पर डोमिनेंट हो जाएगा, क्यू का मान रिसेसिव होगा। बाकी सब में बच्चों इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डोमिनेंट होगी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी धीरे धीरे घटे, क्यू का मान घटेगा और डिस्टेंस उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ता है। इसलिए यहाँ पर ऊपर से नीचे आने पर बच्चों फ्लोरीन और क्लोरीन को छोड़ दिया जाए तो ये फैक्टर आपका काम करने लगता है। यहाँ पर बच्चों ऐसा क्यों हुआ है, यहाँ पर डिस्टेंस जो है डोमिनेंट फैक्टर है बच्चों, डोमिनेंट फैक्टर है, ठीक है। और बाकी में जो आप यहाँ से यहाँ तक देख रहे हैं बच्चों, इसमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डोमिनेंट फैक्टर होता है, इस चीज़ का ध्यान रखना बच्चों। तो इसका कारण यही है। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है बच्चों, और ये बच्चे लोग इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पोलरिटी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पर निकाल लेते हैं तो एक्चुअली जो है ये, ये लिख देते हैं, लेकिन रियलिटी में क्या है बच्चों ये है, तो ये गलत हो जाता है आपका। तो आपको खुद साइंटिफिक रूप से इसका एक्सप्लेनेशन बच्चों कहीं मिलता नहीं है, आप कहीं भी खोज लीजिए। ये क्यों एनसीईआरटी किताब में तो लिख दिया है कि ये होता है, उसकी वैल्यू भी दिया है बच्चों, लेकिन उसका एक्सप्लेनेशन नहीं दिया है। तो आप खुद ही साइंटिफिक रूप से सोचिए बच्चों ऐसा क्यों हुआ है। ऐसा इसीलिए हुआ है कि जब दो फैक्टर अपोजिट काम कर रहे हैं, ऊपर से नीचे आने पर बच्चों इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है घट रही है, तो क्यों घटेगा, क्यों घटेगा तो म्यू घटेगा, ठीक है, पोलरिटी घट जाएगी। और दूसरी बात है कि डिस्टेंस भी तो बढ़ रहा है, बॉन्ड लेंथ इनके बीच की डिस्टेंस जो है बच्चों बढ़ रहा है, तो जब डिस्टेंस बढ़ेगा तो म्यू बढ़ेगा। तो यहाँ पर तो ऊपर से नीचे आने पर बच्चों रेडियस क्या होती है, इंक्रीज करती है, हाँ, और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या करती है, डिक्रीज करती है। तो यहाँ दो अपोजिट फैक्टर काम कर रहे हैं, तो अगर कहीं पर फ्लिपिंग हो गई बच्चों तो दो अपोजिट फैक्टर में से जो अगर वहाँ पर फ्लिपिंग हो रही है तो मतलब उस दूसरा छोड़ करके बच्चों बाकी समय तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डोमिनेंट होती है, लेकिन अलग इसमें और इसमें बच्चों रेडियस अर्थात डिस्टेंस डोमिनेंट फैक्टर हो जाता है, ठीक है। तो ये तो रहा बच्चों, इसका मतलब ये तो सीधे निकल गया बच्चों, carbon और halogen के मध्य जो बॉन्ड होता है वो एक्चुअली जो है दो चीज़ों पर डिपेंड करता है बच्चों, carbon और halogen के। एक तो चार्ज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पर, ये किस पर डिपेंड करेगा बच्चों, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जिसकी जितना ज़्यादा होगी चार्ज उतना ज़्यादा होगा, चार्ज ज़्यादा होगा बच्चों उतना, तो ऊपर से नीचे आने पर जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी घट रही है तो क्यू का मान घटेगा, तो म्यू का मान घटता घटता है, तो रियलिटी है, ये तो सही बात है, घटना भी चाहिए बच्चों, घटता भी है। लेकिन यहाँ पर जब फ्लिपिंग आ गई तो दूसरा फैक्टर हो जाता है बच्चों यहाँ पर डोमिनेंट, वो है डिस्टेंस बॉन्ड लेंथ। इसके बीच बॉन्ड लेंथ और इसके बीच बॉन्ड लेंथ का मतलब है बच्चों बहुत कम है, इसलिए ये डी जो है डोमिनेंट हो जाता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा है, लेकिन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का अंतर उतना नहीं है। यहाँ पर जो त्रिज्या है बच्चों, रेडियस है, एटॉमिक रेडियाई है, बॉन्ड लेंथ है, वो डोमिनेंट हो जाता है, इनके बीच में काफ़ी अंतर हो जाता है, लेकिन इनके बीच में उतना ज़्यादा अंतर नहीं होता, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी काम करती है। यहाँ पर बच्चों, यहाँ पर इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा है, इसमें ज़्यादा है, तो यहाँ पर जो है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी उतना ज़्यादा नहीं मायने रखती है जितना कि डिस्टेंस है बच्चों। यही कारण है कि इसमें आती है फ्लिपिंग। एक चीज़ मैं और आपको बता दूँ बच्चों, अगर आप देखिए तो अगर हाइड्रोजन के सापेक्ष देखिए, मजे की बात देखो बच्चों, अगर आपका हाइड्रोजन और एफ है बच्चों, और इसके बाद हाइड्रोजन और क्लोरीन है, और हाइड्रोजन और ब्रोमीन है, और हाइड्रोजन और यहाँ पर आयोडीन है, तो इसका पोलरिटी का ऑर्डर बच्चों यही होता है। तो इसमें नहीं होता, लेकिन कार्बनिक कंपाउंड में carbon halogen के बाद फिर फ्लिपिंग हो जाती है बच्चों। ये रियल ऑर्डर है बच्चों, रियल ऑर्डर है ऑफ म्यू। म्यू क्या है बच्चों? Dipole moment. तो इसमें सबसे ज़्यादा पोलरिटी पाई जाएगी और इसमें सबसे कम पोलरिटी पाई जाती है। जब हाइड्रोजन, चूँकि कारण यह है बच्चों, हाइड्रोजन इतना छोटा होता है कि डिस्टेंस मायने नहीं रखता, फिर आ जाता है जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मायने रखने लगता है। क्योंकि हाइड्रोजन सबसे छोटा है तो इनके बीच की बॉन्ड लेंथ बच्चों उतना प्रभावी नहीं हो पाती जितना कि carbon और halogen के मध्य होती है। और यही कारण है कि इसका रियल ऑर्डर ये आता है, लेकिन carbon के केस में बच्चों रियल ऑर्डर आपका ये आता है, ठीक है। तो ये तो रहा बच्चों आपका carbon halogen bond, जो कि आपने देखा पोलर कोवेलेंट bond बनता है, क्योंकि इसके इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का काफ़ी अच्छा खासा अंतर होता है बच्चों। एक बार मैं फिर दोहरा देता हूँ, carbon halogen के मध्य बच्चों बॉन्ड हर समय पोलर होता है। यहाँ पर आपके डाइपोल बनते हैं बच्चों। डाइपोल मोमेंट का मतलब होता है, डाइपोल का मतलब होता है बच्चों कि कहीं पर कोई भी मॉलिक्यूल्स में एक पॉजिटिव हो जाए और दूसरा क्या हो जाए, नेगेटिव हो जाए। अब ये डाइपोल कितना जनरेट होता है वो डाइपोल मोमेंट से निकाला जाता है बच्चों। डाइपोल मोमेंट होता है magnitude of charge and their distance, जो डिस्टेंस और चार्ज है उनके बीच का प्रोडक्ट है बच्चों। अब इन दोनों के बीच में प्रोडक्ट में अगर हम देखें तो ज़्यादातर ज़्यादातर केस में बच्चों इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डोमिनेंट फैक्टर होता है, क्योंकि ऊपर से नीचे आने पर ग्रुप में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का अच्छा खासा अंतर होने लगता है, ठीक है। इसलिए अगर हम देखते हैं तो सबसे ज़्यादा पोलर ये, उससे कम, उससे कम, उससे, लेकिन बच्चों रियलिटी ये है, रियलिटी ये है कि मतलब सबसे ज़्यादा पोलर ये है बच्चों, डाइपोल मोमेंट इसका ज़्यादा आता है। इसका कारण ये है कि इसके और इसके बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का अंतर उतना तो ज़्यादा नहीं है बच्चों, लेकिन डिस्टेंस का काफ़ी अंतर आ जाता है। और बाकी जितने भी एलिमेंट होते हैं उसमें डिस्टेंस डोमिनेंट फैक्टर हो जाता है बच्चों, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी नहीं, चार्ज कम डेवलप्ड होगा, इसलिए म्यू का मान अधिक होगा। तो बस बच्चों आज की वीडियो यहीं तक। अगर आपको अच्छा लगा बच्चों तो आप उसको शेयर करिएगा और उन बच्चों को ज़रूर शेयर करिएगा जो कि कोचिंग एफर्ट नहीं करते हैं। अगर वीडियो बच्चों अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, ठीक है, और सब्सक्राइब करिएगा। Thank you very much. जय हिंद।